आखिरकार सप्ता का अंद छुटी का दिन चलो जल्दी कर चलो सप्ता के अंद में खुशिया मनाए त्यान देख लिंगल लिंगल में आ रही हूँ कुत्तों को लेकर बाजू में हो जाए है बगवान जेबरा क्रॉसिंग में तो काड़ी बहुत तेज चला रहा हूँ मुझे काड़ी का ब्रेक लगाना पड़ेगा ओ मुझे एक प्यारा सा कुट्टा चाहिए आप गाड़ी त्यान दो मैं माफी चाहता हूँ मैं तुरंत एक अम्मिलन्स बिलाता हूँ रू को मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हें देखा नहीं पेड़ों और जड़ियों के पीछे मै मैं तुम्हें देख नहीं पाया और जेबरा क्रॉसिंग भी नहीं देखा मुझे माफ कर दो पर मैंने भी ठीक से नहीं देखा मैं तो कुट्टों को देख रही थी मुझे आशा है कि अम्मिलन्स तुरंत आएगी क्या तुम्हें बहुत लगी है नहीं मेरा पैर दर्द कर जल्दी आ जाए मैं अम्मिलन्स के आवाज सुन रहा हूं धिरश रखो अम्मिलन्स दिखो अम्मिलन्स आ गई है लो चोटी कैसी हो मेरा पैर बहुत दर्द कर रहा है मैं वहल भी नहीं पा रही अच्छा है कि तुमने हैं में पहन रखी थी हमारे पास एक स्ट्रेचर है औ अब हमने आपकी जानकारी ले ली है अच्छा हुआ कि आपने सीधे अम्मिलन्स को बुला लिया हम जल्दी से बच्चों के अस्पिताल में जाते हैं मैं शक मैं भी जरूर आऊंगा मुझे उसके माता पिता से मिलकर उनकी भी माफी मावी मावनी है मुझे लगता है सब धी मेरा चोटा बच्चा मेरा नाम मिस्टर मिलर है और मेरी ही गाड़ी से इनको चौट पहुचे मैं दिल से मावी मावना चाहता हूं मैं खुद को माफ नहीं कर सकता ओ मिलर हम सब गल्तिया करते हैं और आपको बुरा मानने के जरूरत नहीं है बहुत अच्छा लगा कि आप यह अस्पताल में आए मैं आशा करता हूँ कि तुम भी मुझे माफ कर पाओंगे हाँ पर थोड़ा नहीं सिर्फ मोच आई है थोड़े दिन बाद जरूर ठीक हो जाएगा तो तुम इसमें से क्या सीखे मैं कभी दो को देखते हुए या जेबरा क्रॉसिंग पर देखे बिना गाड़ी नहीं चलाओंगी हाँ और में भी गाड़ी तेज नहीं चलाँगा और जेबरा क्रॉसिंग पर ध्यान दोंगा पक्का मेरे पास एक योजना है कैसे रहेगा अगर मैं आप सब को खाने पर बुलाओ जब तुम अस्पताल में से बहार आ जाओ हाँ ठीक है